क्या आप TikTok यूज करते हो अफकोस करते होंगे यार यह भी कोई पूछने वाली बात है आप सभी लोग को पता है TikTok basically short videos के लिए जाना जाता है जहांपर आप short videos upload करके famous हो सकते हो TikTok में आपको ऐसे ऐसे talent देखने को मिलेंगे जो शायद आपको किसी दूसरे platform में देखने को नहीं मिलेंगे यहां पर आपको जानके हरानी होगी कि TikTok के पास करीफ 500 million active users है monthly जो कि एक बहुत ही बड़ा नम्मर है तो यहां पर बहुत सारे creator, influencer या फिल्म star साथ में बहुत सारे Instagram या फिर बहुत सारे YouTubers जो पहले YouTube पे वीडियो बना देते हैं आप वो भी धीरे-धीरे TikTok पे सिफ्ट हो रहे है तो यहां पर एक सवाल जरूर आता है कि क्या TikTok YouTube को replace कर देगा और TikTok YouTube से आगे निकल जाएगा वेल इसी सवाल का जवाब आज हम इस वीडियो में जानेंगे वेल जानना चाहते हो तो जानने के लिए वीडियो लास तक देखते रहो हेलो गाइस मेरा नाम है मनोश सारू और हमेशा की तरह टेकनोलजी गैंचेल में आपका स्वागत है वेल गाइस TikTok YouTube की जगा ले पाएगा या नहीं यह जानने से पहले आए कुछ डिफरेंसिस जान लेते हैं YouTube और TikTok के बीच में और कुछ स्टैट्स देखते हैं जिसे देखने के बाद आपको क्लिर आइडिया हो जाएगा आखिर में कौन किंग है और कौन हमेशा असली किंग टिक टॉक बेसिकली एक शोशल मेडिया एप है जहां पर आप शॉट वीडियो अप्लोड कर सकते हो जहां यहां पर आप लिपसिंग कर सकते हो डांसिंग कर सकते हो कॉमेडी कर सकते हो एंटेटीन कर सकते हो लोगों को या फिर अगर आप शॉट वीडियो करेट करना चाते और यहां पर आप कितनी भी लंबी चाहे वीडियो अपलोड कर सकते हो जहाँ यहां पर जो वीडियो की लेंट है उसके लिए कोई भी रेस्ट्रिक्षन नहीं है यहां पर हम YouTube की बात करें तो यह एक website है, app है, यहां पर आपको entertaining के अलावा और भी बहुत कुछ चीजे मिल जाती है, जैसे कि आपको educational content देखना है, आपको कुछ सीखना है, खाना बराना सीखना है, आपको computer चलाना सीखना है, आपको laptop के वारे में जान करें जान करें जान करे जाता है, 30 second, 15 second या फिर maximum 1 minute, तो ऐसी चीज़े यहां पर TikTok में मिलना पॉसिबल नहीं है, तो यहां पर TikTok इन सभी चीजों के मामले में कभी भी YouTube को पीछे नहीं कर सकता, अब यहां पर मैं यह नहीं कहा रहा है कि TikTok पर आपको educational content नहीं मिलते, नहीं, बहुत सार ऐसी user है, जो TikTok TikTok पर basically educational content बनाते हैं, और उन वीडियो को देखके मुझे बहुत कुछ सीखने को मिलता है, अगर आप मुझे TikTok पर follow करते हैं, तो आपको पता होगा कि TikTok पर भी text related जितने भी educational content होते हैं, वीडियो होते हैं, जो चोटे multi tips and tricks होते हैं, यवी चोटा मोटा ग्यान होता है, जो जा मंतली, जबकि अगर हम बात करें हैं आप पर YouTube की, तो YouTube के पास 2 billion active users हैं मंतली पूरे worldwide में, तो यहाँ आप आप देख सकते हो, अभी TikTok है, वो YouTube से बहुत दूर है, यहाँ पर आपको जानके अहरानी होगी, कि YouTube करीब हर 1 minute में यहाँ पर 500 घंटे का content है, वो upload किया जाता है, औ देखो यार, अभी यह सब चीज अगर देखा जा तो यहाँ पर TikTok अभी इन सब चीजों में YouTube से बहुत ही पीछे है, अगर यहाँ पर हम बात करें audience के age की, तो यहाँ पर आपको जो TikTok में audience मिलेंगी, वो ज्यातर आपको देखने को मिलेंगी, 16 साल से लेके, 24 साल के बीच में यहाँ पर आपको सभी तरह के लोग देखने को मिल जाएंगे, जो basically YouTube में वीडियो को देखते हैं, अपना समय पिताते हैं, इन सभी चीजों से हटके, जो सबसे important part है, जो कि YouTube को हमें साथ टॉप पर रखेगा, वो है monetization, आप सभी लोग जानते है, चाहे आप YouTube पे वीडियो देख रहे हो, चाहे आप TikTok पे वीडियो देख रहे हो, और किसी भी platform पे वीडियो देख रहे हो, वो जो सारा credit है, वो basically जाता है, एक creator को जो भी वीडियो बना रहा है, और यहाँ पर एक creator वीडियो क्यों बनाएगा, जब तक उसे फाइदा ना हो, जब तक उसकी earning ना हो, त यहाँ पर same YouTube है, वो basically monetization program है इनका, जिनके तुरू यहाँ पर जो भी creators है, जो भी original content बनाते हैं, YouTube पर upload करते हैं, उनको basically YouTube एक हिस्सा देता है, पैसे देता है, जिनसे उनकी earning होती है, और बहुत अच्छी खासी earning होती है, तो unfortunately फिलाल अभी के लिए 2019 में आपको TikTok में कोई monetization क का option नहीं मिल रहा है, तो यहाँ पर आपकी earning नहीं होगी, आप TikTok पर कितने भी video upload कर लो, कितने भी views आजाओगे भी या आपकी zero earning होगी, तो यहाँ पर YouTube एक main reason है, यहाँ पर YouTube इसलिए आगे है, क्योंकि यहाँ पर आपको monetization का option मिल जाता है, यहाँ पर creator video upload करके अपनी creativity दि के मामले में हो, हर मामले में यहाँ पर YouTube ही आपके निकल जाता है, क्योंकि यहाँ पर YouTube जानता है, कि जो main चीज है, वह है creators, अगर creators है, तो YouTube है, YouTube पर videos upload होगे, अगर creators को फायदा होगा, तो ही यहाँ पर creator है, वो video basically create करेंगे और upload करेंगे, अगर उन्हें फायदा नहीं होग तो यहाँ पर सेम यही जो चीज है, वो I think मेरे ख्याल से TikTok को एक समय बात समझनी चाहिए, वरना जो creators है TikTok में, वो धीरे-धीरे कम हो जाएंगे, and I don't think so कि जो TikTok है, वो कभी भी YouTube को replace कर पाएगा, या फिर कहलो YouTube को हरा पाएगा, वाल, यह तो था मेरा opinion, और stats देखके भी आप लोग बताना, आपके हिसाब से क्या TikTok यूटूब को replace कर पाएगा, यूटूब की जगा ले पाएगा, जो भी आपके opinion है, नीचे comment करके बताना, वीडियो पसंद आए, तो like कर देना, share करना, चल को subscribe कर लेना, इसे ही वीडियो के लिए, और जो भी सवाल है, नीचे comment कर आपको एक और नए और इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए, good bye